Hello everyone, आप सभी SSC Candidates के लिए 2 Important Update है Number 1 पर Update है आपके Application को लेकर यानि की Total जो Applicant है इस बार SSC CGL में उससे लेकर RTI SML जानकारी के अनुसार आपके सामने Complete Data है Number 2 पर आपके सामने SSC MTS 2024 में जो Total Applicant है वो Data आपके सामने है जो कि RTI के माध्यम से जानकारी प्राप्त हुई है और तीसरी जो आपके सामने बड़ी जानकारी है कि SSC CGL 2024 की जो Tier 1 की Exam Date है वो Out हो चुकी है तो कुल मिलाकर आज की वीडियो आप लोगों के लिए बेहर इंपोर्टेंट होगा तो आप लोग वीडियो में बने रहना फिर चलिए हम लोग वीडियो की सुरुआत करते हैं देखो आपके सामने सबसे पहले Number 1 पर जो Data है वो है टोटल अप्लिकेंट को लेकर SSC MTS में 57,44,713 जो अप्लिकेंट है वो इस वार दिखे हैं यानि की लगभल लगभग 57.5 लाक कंडिडेट आपके सामने है SSC MTS 2024 में Number 2 पर आपके सामने Data है SSC CGL को लेकर जिसमें 34.8 लाक जो कंडिडेट है वो आपके सामने है जो की 23 जुलाय का Data है और यह जो Data है वो बढ़कर 36.8 लाक तक यहाँ पे पहुँच चुकी है यानि की लगभल लगभग 37.6 लाक जो अप्लिकेंट है SSC CGL 2024 में इस वार आपके सामने है और नमबर 3 पे जुब के लिए बेहत important महत्पूर्ण जानकारी है वो है SSC CGL Tier 1 2024 की एक्जाम डेट को लेकर आपके सामने जो डेट है वो Commission की ओर से जारी important notice में यह कहा गया है कि आपका जो Tier 1 का एक्जाम है SSC CGL 2024 का उसका जो एक्जाम है वो 9 September से लेकर 26 September तक conduct कराया जाएगा यानि की 9 September 2024 से लेकर 26 September 2024 तक आपका एक्जाम CGL Tier 1 का conduct करा लिया जाएगा और आपका जो Tier 2 का एक्जाम है मिली जानकरी के नुसार या आपका mid of December में complete करा लिया जाएगा यानि की Tier 2 के लिए आपके पास लगभग लगभग 63 से 4 वहने का समय सुरक्षित है और Tier 1 एक्जाम के लिए आपके पास 1 month का टाइम सुरक्षित है तो आप लोग इन दिनों में अच्छे से तयारी कर सकते हो उमीद करता हूँ आज के यह जो वीडियो रहा है आप सभी करने डेट्स के लिए इंपोर्टेंट रहा हो तो प्रीज वीडियो को लाइक करके सेर करना और सभी लोग चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो आज के से वीडियो में यहीं तक ठेंक यू सो मच आवडियो रहा है